Hello friends, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए एक हेल्दी रेसिपी लेकर आए हैं। आज हम बनाएंगे ड्रैगन फ्रूट का मिल्क शेक। देखिए, इस ड्रैगन फ्रूट को कमलम या फिर पिताया के नाम से भी जाना जाता है। बाहर से कमल की तरह दिखने वाला ये फ्रूट अंदर से बहुत ही रसीला होता है और इसका स्वाद कई हद तक कीवी से मिलता जुलता है। इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं, जिसके बारे में मैं आपको इस वीडियो के बीच में बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो पहले हमें ड्रैगन फ्रूट की किनारियों को दोनों तरफ से कट कर लेना है। तो बात करते हैं इसके हेल्थ बेनिफिट्स की। देखिए, इस फ्रूट में बहुत से एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं और ये विटामिन सी का बहुत ही अच्छा सोर्स है। ये इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है और कई गंभीर बीमारियों से रिकवरी में मदद करता है। तो इस तरह से हम किनारियों को काटने के बाद इसके सेंटर में कट लगा लेंगे। सेंटर में से कट करने के बाद हम इस तरह से इसे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। और हाँ, अगर किसी के शरीर में आयरन की कमी है तो उसके लिए ड्रैगन फ्रूट का सेवन बहुत फ़ायदेमंद होता है। साथ ही में डायबिटीज़ के मरीज़ों के लिए भी इसका सेवन बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो इस तरह से हमने इसको छोटे टुकड़ों में कट कर लिया। अब इन सारे पीसेस के छिलकों को निकाल कर हम इसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि इसके जो छिलके हैं वो बहुत ही आसानी से निकल जा रहे हैं। हमने इसके छिलके निकाल कर इसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ठंडा दूध। आप यहाँ पर कच्चा दूध भी ऐड कर सकते हैं या फिर बॉईल किया हुआ दूध भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन दूध फ्रिज का ठंडा होना चाहिए। तो हमने इसमें 200 ml जितना दूध ऐड कर दिया। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 3 टेबलस्पून चीनी और इसे मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ग्लास में आइस क्यूब्स डालकर इसे सर्व कर लेंगे। देखिए, इस शेक को बनाते वक्त आप इसमें वेनिला आइसक्रीम या फिर कंडेंस्ड मिल्क भी ऐड कर सकते हैं। हमने उन दोनों चीज़ों को स्किप किया है। साथ ही में पीने के लिए बिल्कुल तैयार है हेल्दी और tasty dragon fruit milkshake. आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।